दोस्तों इंडियन क्रिकेट के उभरते हुए सितारे नवदीब सैनी का नाम तो आपने सुनाई होगा जिसने अपनी बुलिट जैसी रफ़तार से संसनी मचा दी है वो लगातार 150 किलोमेटर प्रती घंटे की रफ़तार से 60 गेंदबाजी करते है आज हम नवदीब सैनी से जुड़ी कुछ ऐसी स्ट्रेंज फैक्ट्स को जानेंगे जिसे बहुत कम लोग जानते हैं दोस्तों क्या आपको पता है सैनी के बाएं हाथ में एक भेडिये की टैटू बनी हुई है उनका कहना है कि उन्हें भेडिये बहुत पसंद हैं क्योंकि भेडिये आजाद होते हैं और वो किसी सरकस में ना होके जंगल में आजादी से घुमते हैं सैनी ने 2013 से पहले कभी लेदर बॉल से बोलिंग नहीं किया था वो लोकल टैनिस बॉल टॉर्नमेंट्स में 200 से 400 रुपय प्राइज अमाउंट जीत कर उन पैसों से करनाल प्रेमियर लीग के ट्राइल्स दिया करते थे ऑक्टोबर 2012 में सैनी दिल्ली में अपने दोस्त के घर पे रुके थे उस वक्त रंजी ट्रोफी शुरू होने वाला था सैनी ने अखबार में देखा कि दिल्ली रंजी टीम में विरंदर सहवाग, गौतम गंभीर, विराट कोहली और इशांत शर्मा जैसे सितारे मौजूद हैं वह तुरंत उन्हें देखने के लिए बस से फिरोश्या कोटला स्टेडियम पहुँच गए, पर वहाँ गार्ड ने उन्हें अंदर जाने से रोक दिया, वो काफी निराश हो गए और उन्होंने कसम खाई कि एक दिन वो जरूर वापस आएंगे अगले साल उन्हें गौतम गंभीर को बॉल डालने का मौका मिला, वह गंभीर को बार बार बीट करते थे और फिर शर्मा के सौरी बोलते थे इस से इंप्रेस होके गंभीर ने उन्हें जूता गिफ्ट किया और सलेक्टर से लड़के उन्हें दिल्ली रंजी टीम में शामिल भी कराया दोस्तों नवदीब सेनी की एक गर्फिंड भी हैं जिनका नाम पूजा बिजरनिया हैं दोनों कॉलेज के दिनों से साथ हैं पूजा ने नवदीब को स्ट्रगल के दिनों में काफी सपोर्ट किया था